अस्सलाम वालेकुम dear kids, I hope you are all fine and healthy. बेटा जी those who are on fasting यानी जिनका रोज़ा है वेल एंड गुड, लेकिन कोशिश करें ऑन एंड ऑफ रखें। और जिन बच्चों का रोज़ा नहीं है डोंट वरी, कोई परेशानी की बात नहीं है। आप जिन बंदों जिनका रोज़ा है आपके घर में, आप उनकी हेल्प करें और उनको तंग ना करें, तो आपको उतना ही सवाब मिलेगा जितना रोज़ेदार को मिल रहा है। चलें जी बेटा, ये तो हो गया आपके रोज़े की बात। Now back to studies. हम लोगों ने आज पेज एट, नाइन, टेन और अलेवन की रीडिंग करनी है। हमारे चैप्टर का नेम है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। बेटा जी आपको जो ग्रीन स्ट्रिप में नज़र आ रहा है, ऊपर आपको पिक्चर है, पिक्चर पूरी स्टोरी के बारे में। अगर हम रेगुलर क्लास में होते तो मैं आपको इसकी पूरी स्टोरी सुनाती, लेकिन कोरोना की वजह से ज़्यादा हम लोग अब आपको शॉर्टकट में सुनाएंगे। ये ग्रीन स्ट्रिप में आपको जो दिया गया है, ये आपको शॉर्टकट में बताया गया कि नबी कौन है और कैसे आए और कहाँ से आए। मैं आपको सिर्फ इसकी जस्ट रीड करा देती हूँ। अल्लाह ने दुनिया में बहुत सारे ऐसे इंसान भेजे जो लोगों को अच्छी बातें बताते और बुरे कामों से मना फरमा करते थे। ऐसे इंसानों को नबी कहते हैं। अल्लाह की आखिरी किताब कुरान पाक में कुछ नबियों के नाम और इनकी कहानियाँ हैं। उनमें से एक कहानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की भी है। ये तो आपको इंट्रो मिल गया कि नबी कौन है सारे, लेकिन नीचे जो है अभी हम आपका लेसन स्टार्ट करने लगे हैं। लेकिन इस लेसन में जो हार्ड वर्ड्स हैं, आप इस पेज के कॉर्नर टॉप पे देखें तो वहाँ पे आपको हार्ड वर्ड्स लिखे होंगे ट्वेल्व। ट्वेल्व इस चैप्टर के हार्ड वर्ड्स हैं, क्वेश्चन आंसर सिक्स हैं और सिक्स इसके जुमले हैं। साइड बाय साइड हम लोग अंडरलाइन करते जाएंगे वर्ड्स और बाद में हम इकट्ठे सारे वर्ड्स एक ही दफ़ा लिखवाएंगे। चलिए जी now start. हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। वो लोगों को अच्छे काम करने और बुरे कामों से बचने के लिए कहते रहे। बहुत दिनों तक उन्होंने बहुत दिनों तक बल्कि बहुत सालों तक लोगों को समझाया समझाते रहे, लेकिन कुछ ही लोगों ने इनकी बातें सुनी सुनकर बुरे काम छोड़ दिए। बाकी तमाम लोग बुरे काम में मसरूफ़ रहे। मसरूफ़, सर्कल द वर्ड बेटा, ये आपका हार्ड वर्ड है। Now goes to next page. ये आपका पेज नंबर नाइन है। जब इतने बहुत से सालों तक उनकी कोशिशें कामयाब ना हुई तो अल्लाह ने उनको उन लोगों को सज़ा देने का फ़ैसला किया। अल्लाह ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को एक बड़ी कश्ती बनाने का हुक्म दिया। कश्ती, सर्कल द वर्ड कश्ती, ये आपका हार्ड वर्ड है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कोई सवाल कोई सवाल किए बगैर जंगल में जाकर, जंगल, सर्कल द वर्ड जंगल, लकड़ियाँ काटनी शुरू कर दी। इनके साथियों ने उनकी मदद की। दूसरे लोग उनको काम करते देखते तो मजाक उड़ाते। मजाक यानी उनका, सर्कल द वर्ड मजाक।
ये तुम ये तुम लोग कहाँ जाने की के लिए, कहाँ जाने के लिए कश्ती बना रहे हो? यहाँ तो दूर दूर तक कोई दरिया या समंदर नहीं है। समंदर सर्कल the word ये कश्ती मिट्टी पर चलाओगे क्या? यानी ये जो लोग थे, जो नाफरमान लोग थे, वो उनको तंग कर रहे थे और के उनको जो वो काम अल्लाह के हुक्म से कर भी रहे थे तो उनको भी वो उनका मजाक उड़ा रहे थे और तंग कर रहे थे। नेक्स्ट पैराग्राफ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और इनके साथी इन बातों का कोई जवाब ना देते और अपने काम में लगे रहते। कुछ दिनों में बहुत बड़ी कश्ती तैयार हो गई तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि तमाम जानवरों और परिंदों का एक एक जोड़ा और खाने पीने का सामान कश्ती में रख लो। उन्होंने अल्लाह का हुक्म माना और वैसे ही, वैसा ही किया जैसे अल्लाह ने हुक्म दिया। तमाम जानवर, जानवरों जैसे हिरन, हिरनी, गाय, बैल, घोड़ा, घोड़ी वगैरह को कश्ती में सवार किया। यानी हर एक जो जानवर था उसका पेयर उन्होंने रखा, जोड़ा यानी उनका मेल और फीमेल, अल्लाह के हुक्म से। फिर अल्लाह ने हुक्म दिया कि आप कश्ती में सवार हो जाओ, उन्होंने ऐसा ही किया। जो लोग देख रहे थे वो मजाक उड़ाने लगे, अरे इन सब को क्या हो गया, ये क्यों कश्ती में बैठ रहे हैं? नाफरमान, सर्कल the word नाफरमान। नाफरमान लोगों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा भी शामिल था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इसे पहले भी समझाया था, लेकिन वो ना माना। एक बार फिर उन्होंने उसे बुलाया, मगर उसने कहा, मेरी फ़िक्र ना करें, मुझे कुछ नहीं होगा। Paragraph number three, next paragraph बेटा। बेटा यहाँ पे आपको फिंगर रख के बार बार पढ़ेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। नाउ पैराग्राफ नंबर थ्री, अचानक बादल आ गए और बहुत तेज़ बारिश शुरू होने लगी। थोड़ी देर में ऐसा लगा जैसे ज़मीन से पानी भी पानी उबल रहा है। उबल, सर्कल द वर्ड उबल, यानी नीचे से निकलने लगा है। चारों तरफ, नेक्स्ट लाइन नाउ, चारों तरफ पानी ही पानी हो गया। लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे। कुछ दरख्तों पर चढ़ गए और कुछ मकानों की छतों पर, लेकिन इतना पानी हो गया कि दरख्त भी डूब गए। सर्कल द वर्ड डूब, और मकान भी। यहाँ तक कि जिस पहाड़ पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का बेटा अपनी जान बचाने के लिए चढ़ गया था, वो भी डूब गया। सारे नाफरमान लोग डूब डूब गए और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती पानी में ऊपर ऊपर ही ऊपर तैरती रही। तैरती यानी फ्लोट करती रही। तैरती यानी ऊपर, जैसे आप नॉर्मली कश्ती बनाते हैं तो पानी के ऊपर ऊपर फिरती है। बहुत दिनों बाद बारिश रुकी, सूरज निकला। सर्कल द वर्ड सूरज। कश्ती में सवार लोग सूरज को इतने दिन बाद देखकर बहुत खुश हुए। पानी कम होने लगा और इनकी कश्ती एक पहाड़ के साथ जा लगी, जिसका नाम next page sorry next line जोदा था।
बेटा इसको जोदा भी बोलते हैं, लेकिन खड़ी ज़बर इसके ऊपर हो तो फिर जोदा बन जाएगा, लेकिन यहाँ पे खड़ी ज़बर नहीं है, लिहाजा इसको जोदा, जोदी बोलते हैं। पहाड़ जोदी है। लोग कश्ती से उतरे और अल्लाह का शुक्र अदा किया। सारे पहाड़ों का भी, सॉरी, सारे जानवरों को भी खुश्की पर, खुश्की सर्कल द वर्ड खुश्की पर छोड़ा और यूँ ये दुनिया दोबारा बसी। बसी मीन आबाद हुई। बेटा जोदा यहाँ पे इस पहाड़ को कहते हैं, यानी वो जो पहाड़ था जिसके ऊपर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उनकी कश्ती रुकी थी अल्लाह के हुक्म से, वो पहाड़ का नाम, उस पहाड़ का नाम जोदा यानी जोदी था। ना बेटा टर्न द पेज. बेटा हमारी रीडिंग फिनिश हो गई है। Now we are going to the work book. ये हमारी वर्क बुक है, वर्क बुक का पोर्शन साइड्स हैं, पेज नंबर टेन है। इसको हमने पेज के ऊपर ही सॉल्व करना है। नए अल्फाज, यानी आपको यहाँ पे ब्लॉक्स नज़र आएंगे जिसमें अल्फाज और मानी हैं। मसरूफ़ मानी काम में लगा होना, मशगूल यानी बिज़ी रहना। हुक्म, इरशाद, फरमान, फ़ैसला कुन बात यानी किसी का ऑर्डर होना। फ़िक्र, ख़याल, परेशानी। नेक्स्ट साइड पे आप देखें, नाफरमान, हुक्म ना मानने वाले यानी डिसोबीडिएंट। बसी आबाद हुई, खुश्की ज़मीन। ये आपके अल्फाज मानी है, नीचे इसको आपने याद करना है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है मारूज़ी सवालात। मारूज़ी सवालात में आपके ब्लैंक्स हैं, यहाँ पे आपके मल्टीपल चॉइसेस हैं। आपने जो करेक्ट है उसको सर्कल करना है और उसको कलर करना है और ब्लैंक्स को उसी वर्ड से फिलअप करना है। नंबर वन क्वेश्चन सॉरी, दुरुस्त जवाब के दायरे को पेंसिल की पेंसिल से भरिए और खाली जगह पुर कीजिए। नंबर वन, बेटा यहाँ पे आप ज़रा गौर फरमाएंगे तो बुक में ही भी मिसप्रिंट है, यहाँ पे फोर टू थ्री फोर लिखा हुआ है। नंबर वन जो है तो ये नंबर वन है, यहाँ मिसप्रिंट है। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को डैश बनाने का हुक्म दिया, घर, महल, कश्ती, पुल। कश्ती is correct word, you write the कश्ती inside the blank and put the tick with it. Number two, dash ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया, पड़ोसियों, नाफरमान लोगों, दोस्तों, फरमान फर्मा बरदार लोगों ने, इसमें नाफरमान लोग आएंगे। नंबर थ्री, कश्ती में ना बैठने वालों में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का डैश भी शामिल था, भाई, बेटा, दोस्त, खादिम। बेटा, अपने बेटा लिखना है। नंबर फोर, नाफरमान लोगों पर डैश के ज़रिए अजाब नाजिल हुआ, हवा, पानी, आग, बादल। यहाँ पे पानी है। Now turn the page बेटा। This is your page page number eleven. इस पे आपका जहाँ पे मैंने डबल टिक लगाए हैं, ये वर्ड्स जो हैं ये आपने आज कॉपी पर करने हैं, यानी क्लास वर्क कॉपी पे आ, अपनी क्लास वर्क कॉपी पे इस पे लिखना है। ये सिक्स सेंटेंसेस हैं, इनके जुमले बनाने हैं, ये मैं आपको बाद में शेयर करूँगी। अभी हम रीड वर्क बुक सॉल्व करेंगे। वर्ड्स आपके सज़ा, जंगल, मजाक, कश्ती, बारिश, पहाड़ है। नेक्स्ट आपका आता है कवायद। कवायद यानी आपकी थोड़ी सी ग्रामर है, लेकिन you book के ऊपर ही सॉल्व करना है।
क्वेश्चन फाइव मुंदरजा ज़ैल अल्फाज को अलिफ बाय तरतीब हरूफ तहजी की तरतीब के मुताबिक दी दी गई जगहों में लिखिए। यानी इस क्वेश्चन को ये है कि आपने अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में इसको लिखना है। वर्ड आपको मिले हैं, जैसे पहले अलिफ आता है, फिर बे आता है, फिर पे, ते, इस तरह। ये इस ऑर्डर में लिखना है कि कौन सा वर्ड किधर से शुरू है, उसको ऑर्डर में लिखना है। सींग, ग़िज़ा, पालतू, जंगली, टांगें, नुकीले, रफ्तार, ख़तरनाक। ये वर्ड आपने इस ऑर्डर में लिखने हैं अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर, यानी अलिफ बाय तरतीब, हरूफ तहजी की तरतीब से। जैसे पहला आपने इन्होंने पालतू पे से लिखा है, <clears throat> पे के बाद फिर आता है टे, टांगें, फिर अगला आता है जीम, जंगली, खतरा, ख़तरनाक, रफ्तार, सींग, ग़िज़ा, नुकीले। वही वर्ड है लेकिन उसको प्रॉपर अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में आपने लिखना है, यानी अलिफ बाय तरतीब से। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्स है, दिए गए रंग, रंगीन अल्फाज की जमा बनाकर जुमले दोबारा लिखें। यानी आपको ग्रीन कलर में वर्ड लिखे हैं, उनकी आपने जमा बनाने हैं। नंबर वन, इनके सामने ही आप लिखें। कुछ ही लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात सुनी बात सुनी, बातें सुनी। नंबर टू, बहुत साल, अब साल, बहुत साल तक इनकी कोशिशें कामयाब ना हुई, यानी इसमें साल और कोशिश दोनों की आपने जमा लिखनी है, यानी सालों और कोशिशें। नंबर थ्री, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जंगल में जाकर लकड़ी लकड़ी काटनी शुरू कर दी। लकड़ी का लकड़ियाँ हो जाएगा और कर दी कर दी। नंबर फोर, कुछ लोग मकान की छत पर चढ़ गए। मकान और छत, मकान मकानों और छत से छतों पर चढ़ गए। ये दोनों क्वेश्चंस आपने बुक के ऊपर करने हैं, ब्लैंक्स भी, और बहुत नीटली करना है और लिख के याद भी करना है। और मेक इट श्योर बेटा कि ये आपकी बुक जो है, टेक्स्ट बुक में से जो भी आएगा वो आपका पेपर ए में इंक्लूड होगा। Wish you best of luck बेटा जी।